तो जाति गणना की रिपोर्ट पर Prashant Kishor वो भी हमला बोल रहे हैं। वो कह रहे हैं कि बिहार में जेडीयू आरजेडी का ये अंतिम दाव है, ये बात कह रहे हैं पीके। जातियों में आग लगाना चाह रही है सरकार, चुनावी नैया पार लगाने की ये आखिरी कोशिश है। तो किस तरह से Prashant Kishor यहां पर हमला बोल रहे हैं RJD-JDU पर, नीतीश कुमार पर, ये साफ तौर से उनके बयानों से झलक रहा है।
जो लोग जातिगत जनगणना करा रहे हैं इनको समाज के बेहतरी से लेना देना नहीं है। ये तो एक अंतिम दाव खेले हैं कि समाज को फिर जातियों में बांटकर एक बार किसी तरह चुनाव की नैया पार लग जाए। भाई जातिगत जनगणना पहले तो आप 18 साल से सत्ता में हैं, आज क्यों जातिगत जनगणना करा रहे हैं? 18 साल से आपको याद नहीं आ रहा था। दूसरी बात, अगर जातिगत जनगणना आप कराएं, जनगणना आपके विषय का, राज्य सरकार का विषय ही नहीं है। आप जनगणना नहीं करा रहे हैं, आप सर्वे करा रहे हैं, सर्वे करा रहे हैं। जनगणना तो केंद्र सरकार का विषय है और सर्वे और जनगणना में जमीन आसमान का फर्क है, क्योंकि सर्वे का कोई लीगल सैंक्टिटी नहीं है।
तो जाति जनगणना पर विपक्ष तो हमलावर है ही, उधर ललन सिंह उनका भी बयान सामने आया। वो कह रहे हैं कि सभी राज्यों में हो जातीय जनगणना, जातीय गणना देश की मांग है, ये बात कह रहे हैं ललन सिंह। साथ ही कह रहे हैं कि बीजेपी ने जातीय सर्वे रोकने के लिए पूरी ताकत लगाई। क्या कुछ कहा सुनिए।
अगर आप देश का विकास चाहते हैं तो एक बार यह जानना जरूरी है कि समाज में कौन सी जाति, किस समाज के लोग कितने पीछे हैं, तो यह जानने के लिए भी आवश्यक है। नहीं माना भारत सरकार, तब बिहार ने जाति आधारित गणना कराई, क्योंकि जनगणना कराने का अधिकार राज्य को नहीं है, इसलिए सरकार ने गणना कराई। लेकिन आज की तारीख में यह पूरे देश की मांग है, पूरे देश की आवश्यकता है कि जाति आधारित जातीय जनगणना हो और देश में पहली बार 1931 के बाद एक बार सबों के सामने देश की आबादी में किस वर्ग के लोग कितने हैं, इसकी जानकारी देश को प्राप्त हो जाए।
तो देखिए सियासी बयानबाजी तो जारी है, लेकिन अब आगे क्या रणनीति है नीतीश सरकार की, आइए इसी पर बात करते हैं। मेरे सहयोगी सौरभ जुड़ रहे हैं पटना से सीधा। सौरभ, आरोप प्रत्यारोप तो हम देख ही रहे हैं, लेकिन जिस तरह से नीतीश कह रहे हैं कि सर्वदलीय बैठक बुलाकर अब आगे जो भी काम होगा सबको साथ लेके होगा, तो क्या रणनीति? क्योंकि सवाल रिपोर्ट की ट्रांसपेरेंसी को लेकर उठ रहे हैं, सवाल सोशो इकोनॉमिक रिपोर्ट को लेकर भी उठ रहे हैं।
जी बिल्कुल, सारे जो सवाल हैं उसी को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार क्लियर करना चाहते हैं, जबकि जो ये प्रस्ताव यानी जातीय आधारित गणना का जो प्रस्ताव पारित हुआ था उसमें सभी नौ पॉलिटिकल पार्टी के नेता मौजूद थे और एक बार फिर नीतीश कुमार चाहते हैं कि इस बिहार के जो सभी नौ पॉलिटिकल पार्टियां हैं उसके नेता के साथ एक बैठक की जाए, एक मीटिंग की जाए जिसमें सारी बातों को रखा रखा जाए। जाति जो सर्वेक्षण आए हैं उनको रखा जाएगा। इसके अलावा जो सामाजिक और आर्थिक सर्वेक्षण की जो रिपोर्ट है उसको भी रखा जाएगा और उस बैठक में यह भी तय करने की कोशिश की जाएगी कि सरकार का अगला कदम क्या होगा, यानी सरकार जो कल्याणकारी योजनाएं क्या-क्या और किन-किन जातियों के लिए ला सकती है। इसके अलावा आरक्षण पर भी मंथन किया जाएगा, क्योंकि मौजूदा समय में जो आरक्षण है सभी जातियों के लिए वो पर्याप्त है या उसको भी बढ़ाने की जरूरत है। तो तमाम बातों को लेकर आज मंथन होगी और शायद इसीलिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने यह बैठक बुलाई है, क्योंकि कल भी उन्होंने कहा था कि हम चाहेंगे कि सभी बिहार की जो नौ पॉलिटिकल पार्टियां हैं सभी नेता एक साथ बैठे और उसके बाद ही आगे की जो भी योजना होगी उसके उसके तरफ बिहार सरकार कदम बढ़ाएगी। तो निश्चित रूप से इसी तमाम बिंदुओं के आधार पर, मुद्दों के आधार पर आज की बैठक बुलाई गई है, जो कि अब से कुछ ही देर के बाद करीब साढ़े तीन बजे बैठक शुरू हो जाएगी। मुख्यमंत्री सचिवालय में यह बैठक रखी गई है। हालांकि अभी तक बीजेपी के तरफ से कोई साफ संकेत नहीं आए हैं। बीजेपी के जो सभी जो बिहार के बड़े नेता हैं वह लगातार कह रहे हैं कि अभी हम जो आंकड़े आए हैं उसका हम अध्ययन कर रहे हैं, उसके बाद ही यह बताएंगे कि कौन सी किस दिशा में हमें आगे बढ़नी है। तो निश्चित तौर पर और सुबह से अगर देखें तो बीजेपी कार्यालय में लगातार बैठकों का भी दौर चल रहा है।
ठीक है, ठीक है।